फ्रेंड्स वेलकम टू विद्या की जन्नी आज हम लोग आधुनीक काल की साहितिक रचनाय हम उसके रचनाकार के बारे में जानेंगे और ये आडियो आपके लिए बहुत महत्पूर होगा और अगर पसंद आए तो लाइक सेर और सब्सक्राइब जरूर करें तो सुनते हैं अंधेरी नगरी ये किसकी रचना है तो भारते द्वरिशंद की है अंधेरी नगरी भारते द्वरिशंद भारत दूर्दशा भारते द्वरिशंद परिच्छा गुरू इसरी निवास दास जी का है दिवरानी जठानी गुपाल दास गहमरी अंधेरी नगरी के रचनाकार है भारतिन ध्वारिशन भारतिन ध्वारिशन परिच्छा गुरू के स्रीनिवास दास रचनाकार है दिवरानी जठानी के गुपाल दास गहमरी है और चिंदा मड़ी के आचार रामचाश शुक्ल है दुरुष वामनी के जैशंकर प्रशाद है अनामिका रचना है और उसके रचनाकार है शूरकां तरपाथी निराला युगवाड़े के रचनाकार है शुमित्रा नंदन पंत जी दीप सिखा जो रचना है उसके रचनाकार है महादेवी बर्मा प्रेमासरम के रचनाकार है प्रेमचंद गबन के रचनाकार है प्रेमचंद गबन के रचनाकार है प्रेमचंद गोदान के रचनाकार है प्रेमचंद चंद्रगुप्त के रचनाकार है जैशंकरपशाद चंद्रगुप्त के रचनाकार है जैशंकरपशाद और इसकंद्रगुप्त के रचनाकार है जैशंकरपशाद इसकंद गुप्त और चंद गुप्त ये दोनों जैसंकर प्रिशाद की रचना है सेखर एक जीवनी ये किसकी रचना है तो सचिदानंद हेरानंद वात्सयायन अगेजी की रचना है अगेजी का पूरा नाम है सचिदानंद हेरानंद वात्सयायन सेखर एक जीवनी जो इनकी रचना है सचिदानन्द हीरानन्द वाध्यायन अगेजी की रचना है सेखर एक जीवनी नदी के दीप उपर्न्याश है यह अगेजी की है नदी के दीप उपन्याश है ये अग्ये जी की है अग्ये जी का पूरा नाम है सचिदानंद हीरानंद वातसयायन अग्ये चांद का मुख टेढ़ा है ये किसकी रचना है तो गजानंद माधो जी की रचना है जो मुक्तिबोध है उनकी रचना है चांद का मुख टेढ़ा है कंकाल जैसंकर परशाद की है तितली जैसंकर परशाद की रचना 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 है तितली जैसंकर राम और रहीम रादिकार अमण प्रशाद सिंग की रचना है, चंध हशीनों की खतूत ये किसकी रचना है, तो पांडे वेचन सर्मा उग्र की रचना है, बानभट की आत्म गता हजारी प्रशाद दिवेदी की रचना है, बानभट की आत्म गता हजारी प्रशाद दिवेदी की रचना है, बूद और शमुद्र ये किसकी रचना है, तो अमरितलाल नागर की रचना है, कब तक पुकारूं ये इसके रचना कार है, रागिये राखो, कब तक पुकारूं की रचना कार है, शुनीता, शुनीता किसकी रचना है, तो सुनीता जैनेंद्र की रचना है, शुनीता और त्यागपत्र ये जैनेंद्र की रचना है, सुनीता जैनेंद्र की रचना है, त्यागपत्र भी जैनेंद्र की रचना है, तमश किसकी रचना है, तो तमश भीष्म साहनी की रचना है, तमश किसकी रचना है, तमश भीष्म साहनी की रचना है, मैला आचल किसकी रचना है, तो फड़िशर नात रेडू की रचना है, मैला आचल फड़िशोर नाथ रेड़ू की रचना है पहला राजा किसकी रचना है तो जगदीश चंद माथूर की रचना है पहला जो राजा है वो किसकी रचना है जगदीश चंद माथूर की रचना है कोडार्क किस की रचना है तो जगदीश चंद्र माथूर की रचना है पहला राजा और कोडार्क ये दोनों जगदीश चंद्र माथूर की रचना है असार का एक दिन इसे मोहन राकेश की रचना है हनुष किस की रचना है हनुष के रचना है किसकी रचना है कलकथा बाया बाईपास किसकी रचना है तो यह अलका सरावगी की रचना है कि रचना है पहला गिर्मिटिया पहला गिर्मिटिया किसकी रचना है तो गिर्राज की सोर की रचना है आगरा बाजार किसकी रचना है तो यह हवीब तनवीर की रचना है आगरा बाजार हवीब तनवीर की रचना है आगरा बाजार पार्टी कामरेड और दादा कामरेड ये दोनों रचना है ये दोनों ये शपाल जी की रचना है रतिनात की चाची ये किसकी रचना है रतिनात की चाची ये रचना है नागारजुन जी की रचना है नाटक है वो किसकी रचना है तो ये प्रेमचंद जी की रचना है करबला नाटक है और यह प्रेमचंद की रचना है संगराम नाटक है और ये प्रेमचंद की रचना है संग्राम ये जो नाटक है इसके रचनाकार है प्रेमचन हुंकार की हुंकार जो है किसकी रचना है तो रामधारी शिंग दिनकर जी की रचना है हुंकार रश्मरती और ये दोनो रामधारी शिंग दिनकर की रचना है नूर जहां किसकी रचना है? नूर जहां गुरु भक्त सिंग भक्त की रचना है परशुराम के प्रतिक्षा ये किसकी रचना है? रामधारी शिंग दिनकर की रचना है परशुराम के प्रतिक्षा रामधारी शिंग दिनकर की रचना है परती परिकथा ये किसकी रचना है? तो परती परिकथा फड़िशोर नात रेडू की रचना है जूठा सच किसकी रचना है? तो जूठा सच की रचना कार है वे एसपाल जी है जो रचनाकार है जो टा सच के रचनाकार है इसपाल जी जहसी की रानी किसकी रचना है तो जहसी की रानी ब्रिंद्यावन लाल बर्मा की रचना है सूरज का सात्मा घोड़ा एक इसकी रचना है तो धरंबीर भारती की रचना है आधे अधूरे ये मोहन राकेश की रचना है चीडो पर चादनी एक इसकी रचना है निर्मल बर्मा की निर्मल मर्मा जी की जो रचना है वो है चीडो पर चादनी कितने पाकिस्तान एक कमलेश्व जी की रचना है मेरी जीवन यात्रा राहुल संकृतियायन की रचना है। सिंग्भाव लोकन एसपाल जी की रचना है। दिब्या एसपाल जी की रचना है। कामाईनी की रचनाकार है। जैशंकर पशाद कामाईनी के रचनागार है जैशंकर पशाद बिस्रामपूर का शंत ये किसकी रचना है तो बिस्रामपूर का शंत स्रीलाल सुकली की रचना है रागदरबारी किसकी रचना है तो स्रीलाल सुकली जी की रचना है रागदरबारी स्रीलाल सुकली जी की रचन निर्मल भरमाजी की रचना है वो है अंतिम अरेडे अंतिम अरेडे ये रमल बर्मा जी की रचना है आपका बंटी ये मन्नु भंडारी जी की रचना है आपका बंटी मन्नु भंडारी जी की रचना है महा भोज मन्नु भंडारी जी की रचना है महा भोज किसकी रचना है तो मन्नु भंडारी जी की है संसय आत्मा ये किस की रचना है तो ग्यानेंद्र पती की रचना है संसय आत्मा ग्यानेंद्र पती की रचना है महा भोज मन्नु भंडारी की रचना है आपका बंटी मन्नु भंडारी की रचना है महा भोज मन्नु भंडारी की रचना है संसे आत्मा ग्यानेंद्र पती की रचना है अंतिम अरडे निर्मल बर्मा की रचना है सरकस संजीव की रचना है आधा गाउम राही मासुम रजा की रचना है राग दर्वारी स्रीलाद सुकली जी की रचना है बिस्तरामपूर का शंत स्रीलाद सुकली जी का है कामायनी जैशंकर परशाद का है दिव्या एश्पाल जी का है कामायनी जैशंकर परशाद का है शिखमाव लोकन ये भी एश्पाल जी का है मेरी जीवन यात्रा राहुल संकरत्यायन का है दुख मोचन नागारजुन जी का है नई पौधा नागारजुन जी का है, मचली मरी हुई राजकमल चोधरी जी का है, कितने पाकिस्तान कमलेशवर जी का है, चीडो की चाजनी इंदिर्मल बर्मा की है, आधे धूरे मोहन राकेश जी की रचना है, सूरज का शात्मा गोडा धरम बीर भारती जी का है, ब्रेग न इस्वानाथ रेडू जी की है, परसराम की प्रतक्चा रामधारी शिंग दिनकर जी की रचना है, नूर जहां गुरु भक्त जिंग भक्त की रचना है, रश्मिरती रामधारी शिंग दिनकर की रचना है, फूंकार रामधारी शिंग दिनकर की रचना है, फ्रेंट्स ये र कर दो कर दो है